ये उड़ान खुशियों की थी। दुबई से एयर इंडिया एक्सप्रेस का A X B one three four four Boeing seven three seven Dubai से कोझिकोड आ रहा था। एक सौ चौरासी यात्रियों और क्रू के छह सदस्यों को विमान अपना सफर पूरा कर दूसरे अटेम्प्ट में रनवे पर उतर भी चुका था। शूटअप कर गया और मातम में डूब गया पूरा देश। कुछ तस्वीरें कल रात की, कुछ तस्वीरें आज की। चारों तरफ बिखरा हुआ मलबा है। हवा से बात करने वाला विमान तीन टुकड़ों में बंटकर जमींदोज है। यात्रियों के सूटकेस भी मानो सन्न है। चालीस फीट की खाई मौत का कुआं बन गई। सच है कि अट्ठारह विमान यात्री अब इस दुनिया में नहीं रहे, लेकिन ये भी देखिए कि विमान में एक सौ नब्बे लोग थे, यानी एक सौ बहत्तर लोग बच गए। जख्मी जरूर हैं मगर जिंदगी सही सलामत है। कमाल कहेंगे आप या फिर चमत्कार, लेकिन ना ये चमत्कार है ना ये कमाल है। ये एक पायलट के तजुर्बे और पराक्रम की मिसाल है। अफसोस की एक सौ तिहत्तर लोगों की जान बचाने वाले महान पायलट दीपक बसंत साठे अब इस दुनिया में नहीं हैं। लोगों की जान बचाने में खुद को शहीद कर गए बसंत साठे और उनके साथ ही शहीद हो गए को पायलट कैप्टन अखिलेश कुमार। दिवंगत कैप्टन दीपक बसंत साठे की पूरी दास्तान आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको बताते हैं कि हादसे के बावजूद उन्होंने विमान को आग लगने से कैसे बचा लिया। रनवे पर उतरते ही उन्होंने ये भांप लिया कि विमान निर्धारित स्थान से आगे बढ़ जाएगा। आगे बढ़ने का सीधा मतलब ये कि विमान रन छोड़ते हुए नीचे खाई की ओर जा सकता है। दीपक बसंत साठे ने विमान का इंजन फौरन बंद कर दिया। इंजन बंद होने से दो बातें हुई, एक तो रफ्तार एकदम कम हो गई, दूसरे विमान में आग नहीं लगी।
क्योंकि ये टेबल टॉप एयरपोर्ट है, रनवे के आखिर तक लाने रोकने की कोशिश की, पर वो स्लिपरी कंडीशंस के कारण ये मिसहैप हुआ और पैंतीस फीट की वहाँ ड्रॉप है। शुक्र है कि वो हवाई जहाज को आग नहीं लगी, because our task would have been much more difficult if the plane had caught fire.
दुनिया को अलविदा कहते कहते भी बसंत साठे अपनी कर्तव्य निष्ठा और अनुभव की मिसाल छोड़ गए। वो कोई आम पायलट नहीं थे।
कमर्शियल पायलट की ड्यूटी ज्वाइन करने से पहले वो बाईस साल तक इंडियन एयरफोर्स में रहे। मिग इक्कीस जैसे अपने जमाने के सबसे मारक जंगी जहाज उड़ाने का लंबा अनुभव था उनको। दीपक अट्ठावनवें कोर्स में टॉपर तलवार ऑफ ऑनर पुरस्कार से सम्मानित थे। इतना ही नहीं, दीपक बसंत साठे एयरफोर्स में ट्रेनर पायलट भी थे। वो नए पायलटों को ट्रेनिंग देने का काम भी कर चुके हैं। दो हज़ार पाँच में दीपक एयर इंडिया के साथ कमर्शियल पायलट के रूप में शामिल थे। उन्नीस सौ नब्बे के दशक में दीपक एक विमान हादसे में बचे थे। उनके सिर में भयानक चोट आई थी। तब वे छह महीने तक अस्पताल में भर्ती रहे।
नब्बे के दशक में जब वो इंडियन एयरफोर्स में थे तब एक एक्सीडेंट हुआ था जिसमें उन्हें गंभीर चोट आई थी। उनको बहुत ही सीरियस जो स्कल इंजरीज होती है वो हुई थी और छः महीने वो हॉस्पिटलाइज थे। लेकिन आप इसे कहें कि जो उनमें जो जुनून था दोबारा फ्लाइंग करने का, वो फ्लाइंग टेस्ट में पास होते हैं और दोबारा जो फ्लाइट में जो हवा में सैर करनी होती है वो उनको करनी थी। ये किसी चमत्कार से कम नहीं था।
उस समय उनके परिवार ने सोचा तक नहीं था कि दीपक दोबारा फ्लाइट उड़ा सकते हैं, लेकिन भीतर के एक फौजी का जज्बा हमेशा बरकरार रहा। वे लौटे और बेशुमार मुश्किल मिशंस को अंजाम भी दिया। दीपक के पिता खुद सेना में ब्रिगेडियर पद से रिटायर हैं। उनके भाई भी फौज में थे। कश्मीर में एक कार दुर्घटना में वो शहीद हो गए थे। दीपक को खो देने से उनका आस पड़ोस भी गमगीन है।
वाइफ के साथ, मिसेस के साथ वॉकिंग वगैरह करते रहते, इसको उसको पूछते रहते। बहुत अच्छे इंसान थे। उनके ये सब जान के बहुत दुख हुआ है।
इस वक्त हम मुंबई के चांदीवली इलाके में मौजूद है और मेरे ठीक पीछे जो बिल्डिंग आप देख रहे हैं वहीं पर कैप्टन साठे अपने पूरे परिवार के साथ रहते थे। अभी भी यहाँ पर जो उनके जान पहचान के लोग हैं वो यकीन नहीं कर पा रहे कि जो हंसमुख साठे थे वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। दरअसल कैप्टन साठे का जो पूरा करियर रहा है वो बहुत ही सुनहरा था। सबसे पहले तो वो एक N D A pass out है और वहाँ पर वो अव्वल आए थे। जो छप्पन कोर्स ऑफ एन डी ए होता है उनमें उन्हें स्वॉर्ड ऑफ ऑनर का पुरस्कार भी मिला था। इक्कीस साल उन्होंने इंडियन एयरफोर्स में काम किया, जिसके बाद वो as a commercial pilot join हुए। जो कैप्टन साठे है उनकी यहाँ पर उनकी धर्मपत्नी रहती है और उनके जो दो बेटे हैं वो भी बॉम्बे आई I T से पास आउट है। कैप्टन साठे के जो पिता है वो ब्रिगेडियर रह चुके हैं और साथ ही उनके जो भाई है वो भी एक आर्मी मैन है और जम्मू में जब वो सर्व कर रहे थे तब उनकी मृत्यु हो गई थी। कैमरा पर्सन वैभव के साथ सौरभ वक्तानिया, मुंबई, आज तक।